Hi guys, welcome to back my channel. मैं प्रियंका। आज हम सीखेंगे आलू का चिप्स घर पे बनाना। जो मार्केट में हम लोग आलू का चिप्स पैकेट वाला खाते हैं ना, वो घर पे बिल्कुल इजी तरीके से बनाएँगे और इतना टेस्टी बनेगा ना कि आप पैकेट वाला खाना भूल जाएँगे और घर पे बनाएँगे। और बनाना सिर्फ़ बहुत ही आसान है, पाँच मिनट में बन के ये तैयार हो जाता है। ना ही इसे आपको उबालना है, ना ही सुखाना है। झटपट आप आलू कट करिए और बना लीजिए और बहुत ही क्रंची बनता है। और इसे आप सेंधा नमक, काली मिर्च मिक्स करके खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन घंटा प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिल सके और आप मेरे वीडियो का लाभ सबसे पहले उठा सके। और आप लोग को दिल से शुक्रिया था कि आप लोग मुझे इतना प्यार और सपोर्ट देते हैं। तो पहले आलू को अच्छे से छीलेंगे और आपको आलू कैसा लेना है चिप्स बनाने के लिए, तो सबसे इंपॉर्टेंट यही होता है इसमें कि आपको आलू कैसा लेना है। तो आलू पहले एक बार हाथ से प्रेस करके देख लीजिए कि वो ज़्यादा दब तो नहीं रहा है, उसके अंदर सिकुड़न तो नहीं आ रहा है। जो सिकुड़न आता है ना, तो उस आलू का अगर हम लोग चिप्स बनाते हैं ना तो वो रेड पड़ जाता है, आप लोग गेस किए होंगे, और बिल्कुल क्रंची नहीं बनता है। और जिस आलू को आप हल्का सा प्रेस करिएगा, अगर वो बिल्कुल उसमें सिकुड़न नहीं आ रहा है, वो टाइट है, तो उसी तरह का आपको आलू लेना है। और दो आलू में ढेर सारा चिप्स बनके तैयार हो जाता है। अगर आप बहुत ज़्यादा बना के एक ही बार स्टोर करना चाहते हैं तो आप बहुत ज़्यादा आलू को छील के रख लीजिए पहले से। तो इस तरीके से पहले आलू को अच्छे से हम छील लेंगे, बिल्कुल इसे क्लीन कर लेंगे और छीलने के बाद दो से तीन पानी तक इसे धोएँगे, पोछेंगे। और आप एक बार इस तरीके से आलू के चिप्स बनाइएगा ना तो यकीन मानिए आपको बार बार बनाने का मन करेगा। और बनाना इतना आसान है, कोई इसमें झंझट नहीं है, क्योंकि हम लोग आलू के चिप्स खाने का मन तो बहुत करता है, फिर सोचते हैं मार्केट से जो हम लोग पाँच रुपए का पैकेट खरीदते हैं या दस रुपए का, उसमें तीन से चार चिप्स रहता है और उतना में मन नहीं भरता है। तो इस तरीके से आप घर पे बनाइएगा तो बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में बना सकते हैं। तो आलू को पहले धो लेते हैं और धोने के बाद दो से तीन पानी तक धोएँगे ताकि अच्छे से इसका जितना भी जो व्हाइट वाला पार्ट होता है ना वो अच्छे से क्लीन हो जाए। इसे धोने के बाद आपको सुखा लेना है, कोई भी आप सूती कपड़ा ले लीजिए, उससे आपको सुखा लीजिए। आपको इसे धूप में ना ही सुखाना, ना ही उबालना है। और पहले भी हम आप लोग के साथ शेयर किए थे कि आप आलू का चिप्स कैसे बना सकते हैं। अगर आप वो वीडियो नहीं देखें तो PRIYANKA DCV चैनल पर अपलोड है, आप वहां जाके देख सकते हैं। और इस तरीके से देखिए हम कॉटन का कपड़ा लिया और इसमें बिल्कुल अच्छे से इसे पोंछ लेते हैं ताकि इसमें थोड़ा सा भी नमी नहीं रहना चाहिए। और जब इसे हम कद्दूकस करेंगे ना तो ये डायरेक्टली इसे हम तेल में करेंगे, तो इसीलिए पहले इसे हम अच्छे से पोंछ लिए। और ये देखिए गैस पे हम तेल पहले से चढ़ा दिए हैं और हम लिए हैं सरसों का तेल, रिफाइंड ऑयल नहीं लिया है, सरसों का तेल लिए हैं। और सरसों के तेल को पहले अच्छे से पूरा गर्म होने दिए हैं। धुएंदार भी गर्म नहीं करना है और बिल्कुल ठंडा भी इसका टेम्परेचर नहीं रखना है, मीडियम रखेंगे ताकि आप जब इसमें डालें तो तुरंत ये ऊपर तैर के आने लगे, इस तरीके का टेम्परेचर होना चाहिए। और ये देखिए इस तरीके से एक एक करके आपको सारे आलू के चिप्स को कट कर देना है। और ये आप देख सकते हैं जो प्लेन वाला आलू का चिप्स कटर होता है ना, उससे हम कट कर रहे हैं, इसका कोई शेप नहीं दे रहे, बिल्कुल प्लेन ही आएगा, व्हाइट व्हाइट आएगा और इसमें गोल एक शेप आएगा। अगर आप इसको शेप देना चाहते हैं तो जो आपको इसके बगल वाला जो चौकोर वाला दिखता है आप उससे इसे शेप दे सकते हैं। और इस तरीके से पहले डालेंगे तेल में तो इसे तुरंत हमें फ्राई नहीं करना है, यानी तुरंत हमें इसे उलट पलट नहीं करना है। फ्राई तो करना है, मतलब हमको तुरंत इसमें कड़छी नहीं लगाना है। इससे ये होगा कि ये जल्दी क्रंची नहीं होगा, इस बात का आप खास ध्यान रखिएगा। तो जब आप इसे ऑयल में डालते हैं तो आप एक मिनट के लिए इसी तरीके से छोड़ दीजिए, बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे, हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी नहीं, medium to high flame, low flame बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। और इसे जब एक मिनट में आपको ऐसा लगे कि ये बिल्कुल ऊपर आ गया तेल से, जितना भी इसमें गाज था वो थम गया है, उसके बाद आपको दूसरी साइड से इसको पलटी कर देना है।
क्योंकि इससे ये होगा कि जब पहले एक साइड से क्रंची हो जाएगा, फिर आप उससे दूसरे साइड से पलटिएगा तो वो भी क्रंची हो जाएगा। तो इस तरीके से क्रंची हमारा चिप्स बन के तैयार होगा। और हम लोग क्या गलती करते हैं कि तुरंत इसे ऑयल में डालते हैं, फिर तुरंत इसे पलट देते हैं। तो उससे जो है ये क्रंची नहीं होता है। और हम लोग सोचते हैं कि इतना मेहनत से आलू का चिप्स बनाए, क्रंची बनाए क्यों नहीं? तो ये कुछ बातें हैं जो आपको ध्यान देना है। और ये देखिए, इस तरीके से हम पलट देंगे तो आप देख सकते हैं पहले के अकॉर्डिंग आप खुद आलू के चिप्स को मिलाइए कि ये अपने आप ऊपर आ रहा है। जब ये हल्का हो जाएगा ना, जब ये क्रंची होने लगेगा तो आप देखिएगा तो तेल से ये अपने आप ऊपर आने लगता है। तो इस तरीके से ये आपको कुछ कुछ टिप्स है जो आपको याद रखना है आलू के चिप्स बनाने के लिए। और इस समय आप चाहें तो पानी ले लीजिए, उसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर और थोड़ा सा नमक मिक्स कर लीजिए। और इसमें बीच बीच में आप इसे पानी का छींटा मारिएगा तो इससे ये होगा कि आपको ऊपर से नमक नहीं डालना पड़ता है। इसमें नमक का पहले से आपको स्वाद आ जाएगा और थोड़ा सा इसका कलर भी आ जाएगा, थोड़ा हल्दी डालिएगा तो। तो आप अगर आप चाहते हैं तो इस समय भी डाल सकते हैं, तो पर हम इसमें नहीं डाल रहे हैं, हम इसे ऊपर से ऐड करेंगे। पहले इसे आलू के चिप्स को हम पका लेते हैं। जो दूसरा वाला आलू के चिप्स का वीडियो आप लोग के साथ शेयर किए थे, उसमें हम आपको बताया है कि पानी और नमक का घोल बना के आप इसमें कैसे डालिएगा। और ये देखिए, ये बिल्कुल क्रंची हो गया, ऊपर आने लगा है तेल से, ये बिल्कुल बन के तैयार हो गया है। और देखें आप कितना आसानी तरीके से झटपट हम बना के तैयार कर दिए आलू का चिप्स। इस तरीके से बिल्कुल आसान तरीके से झटपट आप आलू का चिप्स बना के तैयार कर सकते हैं। बनाना बिल्कुल आसान है, एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। और आप लोग से एक ही रिक्वेस्ट रहता है कि मेरा वीडियो पसंद आता है तो लाइक, शेयर और चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करिए। और नेक्स्ट आप कौन सा कुकिंग का वीडियो देखना चाहते हैं वो भी मुझे कमेंट करके बताइए, क्योंकि जब आप लोग मुझे प्यारे प्यारे कमेंट करते हैं ना, मुझे पढ़ के बहुत ही अच्छा लगता है और आगे वीडियो बनाने में मोटिवेशन मिलता है। और आप ही लोग के प्यार और सपोर्ट की वजह से हम यहाँ तक पहुँचे हैं और उम्मीद करते हैं कि आगे भी आप लोग मुझे इतना ही प्यार और सपोर्ट दीजिएगा। तो मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, अपना ध्यान रखिएगा और इस तरीके से आलू का चिप्स बना के जरूर ट्राई करिएगा। और किस किस को ये आलू का चिप्स पसंद आया मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और इसे कुछ देर तक ठंडा होने दीजिए, फिर ये क्रंची हो जाएगा तो फिर खाइए।